हेलो बच्चों, मैं पूजा और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों, आज हम एमपी बोर्ड क्लास थ्री हिंदी बुक है, इसका पार्ट है आठ, मिलकर रहने में सार। इसके Questions Answer हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो चलिए बच्चों, वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए बच्चों, पहला प्रश्न दिया है बोध प्रश्न। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, पत्ती क्या कार्य करती है? तो देखिए, पत्ती जो होती है ना, वो पौधों में क्या कार्य करती है? तो इसका उत्तर है, पत्ती पौधों को खाना पहुंचाने का कार्य करती है, पौधों के बढ़ने में उनकी मदद करती है। पत्ती जो होती है पौधों के लिए खाना पहुंचाती है और उनके बढ़ने में मदद करती है। प्रश्न दो है, यदि पौधों की जड़ नहीं होती तो क्या होगा? यदि पौधे हैं अगर उनमें जड़ नहीं होगी तो क्या होगा? देखिए, जड़ जड़ ही पौधे के जीवन का आधार होती है, क्योंकि जड़ मिट्टी में दबी रहती रहकर जमीन में से पानी भोजन सोखकर तने को देती है। जड़ क्या करती है? पानी को सोखती है और फिर वो किसको देती है? पौधे को देती है। नेक्स्ट है, तने का क्या काम है? उत्तर है, तना पौधे को सहारा देने का काम करता है, है ना। फूल, पत्ती, डाली, इन सभी को तने से ही सहारा देता है। तने के बिना ये सब तड़पने लगते हैं। तना क्या करता है? आप इतना भी कर सकते हो इसको, तना पौधे को सहारा देने का काम करता है, इतना भी आप इसको कर सकते हो, ठीक है। अगला है, जड़ के अलग हो जाने पर क्या हुआ? तो उत्तर हो जाएगा, जड़ के अलग हो जाने पर तना भी अलग हो गया, जिसके कारण फूल, पत्ती, डाली सभी तड़पने लगे। प्रश्न पाँच है, यह पाठ हमें किस बात की प्रेरणा देता है? तो इसका उत्तर है, यह पाठ हमें यह शिक्षा देता है कि सभी को एक दूसरे की ज़रूरत है और आपस में मिलकर रहने में ही सार है। मतलब हम सभी मिलकर रहेंगे तभी अच्छे से रह सकेंगे। प्रश्न नंबर दो है, दिए गए शब्दों और वाक्यों को सही जोड़ी बनाओ। तो बच्चों देखिए, ये सही जोड़ी है, जोड़ी मिला लीजिएगा। फूल खिलता है, तने भोजन बनाते हैं, जड़ जमीन से पानी सोखती है, डाली पत्तियों को सादे रखती है, कांटे फूलों की रक्षा करते हैं, तना सबको सहारा देता है। नेक्स्ट है, किसने किससे कहा? प्रश्न तीन, किसने किससे कहा? पहला है, तुम्हारी रक्षा तो मैं ही कर सकता हूँ। यह इसका उत्तर हो जाएगा, कांटे ने गुलाब से कहा, ठीक है। फिर दूसरा है, तुम भूल रहे हो कि तुमको खाने में ही देता हूँ, तुमको खाना मैं ही देता हूँ, ठीक है। ये किसने कहा? ये पत्ती ने कहा। किससे कहा? कांटों से। पत्ती भोजन बनाती है, ठीक है, तो उसने बोला कि तुमको खाना मैं ही देता हूँ। किससे बोला? कांटों से। तीसरा प्रश्न है, मैं ही तो पत्ती को सादे रखता हूँ, तो इसका उत्तर हो जाएगा डाली ने पत्ती से कहा। चौथा है, मैं ही तुम्हारे जीवन का आधार हूँ, जड़ ने तने से कहा, ठीक है, जड़ ने बोला तने से कि मैं ही तुम्हारे जीवन का आधार हूँ। पांचवा है, जब हवा चलती है तो मैं झूमने लगता हूँ, गुलाब के फूल ने तितली से कहा। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप ये प्रश्न लिखिएगा और ये नंबर वाइज इनके उत्तर लिख लीजिएगा। भाषा अध्ययन प्रश्न एक, निम्नलिखित शब्दों का शुद्ध उच्चारण कीजिए और सुलेख लिखिए। मतलब ये गलत दिए गए हैं, इनको हमें सही लिखना है। तो देखो ये व्यर्थ को व्यर्थ ऐसे लिखते हैं, अस्तित्व यह है सही, नष्ट इस तरह से लिखेंगे, नष्ट को नष्ट, क्रोध ये होगा क्रोध, हैसियत ये सही है हैसियत, बाष्प बाष्प तो इस तरह से हो जाएगा, पंखड़ियाँ तो पंखुड़ियाँ, मिट्टी मिट्टी, परिणाम परिणाम। ठीक है बच्चों, इस तरह से आप ये इनके शुद्ध लिख लीजिएगा। फिर है सही जोड़ी बनाइए और लिखिए, सुंदर बदसूरत। तो देखिए बच्चों, सुंदर का हो जाएगा असुंदर, ठीक है, कठोर कठोर, कोमल कोमल का क्या हो जाएगा कठोर, नीचा का ऊंचा, खुशबू का बदबू, और जो खूबसूरत था, ठीक है बच्चों, तो इसका हो जाएगा इधर बदसूरत, और जो सुंदर है उसका हो जाएगा असुंदर, ठीक है, आप ये मिला लीजिएगा। अगला प्रश्न तीन है, समूह में अलग शब्दों पर गोला बनाइए। ठीक है, जो अलग शब्द हैं उस पर हमें क्या करना है, गोला लगाना है। देखो पहला क्या दिया है, पुष्प, पत्ता, प्रसून, सुमन, तो इसमें अलग क्या है बताइए आप। इसमें अलग है पत्ता, ठीक है, पत्ते पे गोला लगाएंगे। वायु में हवा, आकाश, समीर, पवन। देखो हवा में भी वही होता है, पवन, पवन भी हवाई होती है, समीर भी हवा होती है, आकाश अलग होता है, इस पे गोला लगा देंगे। स्त्री, स्त्री में आदमी, औरत, महिला, नारी, आदमी अलग हो गया। दिन में बासर, दिवस, रात, बार, इसमें अलग हो जाएगा रात। देखो ये सभी दिन होते हैं और रात अलग हो गई, ठीक है।
प्रश्न चार है, दिए गए वाक्यों के रेखांकित शब्दों का अर्थ चुनकर लिखिए। जो ये रेखांकित शब्द हैं इनका अर्थ लिखना है हमको इनमें से, ठीक है। तो देखिए कैसे लिखेंगे। पहला क्या दिया है रेखांकित अर्थ, यदि मैं मिट्टी को अपने से दूर कर दूं तो धूल चाटेगी, ये रेखांकित है। तुम सब अपनी सेख बगा, सेखी बगाना बंद करो, इस पे लाइन खींची हुई है। तीसरा है, मैं तुम्हारा जीवन का आधार हूँ, इस पे लाइन है। क्यों सब एक दूसरे को नीचा दिखाने पर तुले हो, नीचा दिखाने पर रेखांकित है। दूसरों के सहारे रहने वाले पत्ती और डाली इतना मत इतराओ, इतराओ पे लाइन है। मतलब जो बच्चों लाइन दी गई है ना जिनके नीचे, उनके हमें क्या करना है, अर्थ लिखना है, ठीक है। तो देखिए पहला क्या दिया है, धूल चाटेगी। तो धूल चाटना का मतलब होता है हार जाना। क्या होता है बच्चों, हार जाना। फिर है सेकी बगाना, सेकी बगाने का मतलब होता है तारीफ करना। जैसे कोई अपनी तारीफ करता है तो उसको सेकी बगाना बोलते हैं। नेक्स्ट है आधार, आधार मीन्स होता है सहारा। अगला है नीचा दिखाने पर, नीचा दिखाना यानी अपमानित करना, किसी को अपमानित करते हैं तो उसे नीचा दिखाना बोलते हैं। इतराओ मत, इतराना मतलब अभिमान करना, अपन नहीं बोलते ज़्यादा इतराओ मत, ठीक है। तो आप इस तरह से, आप ये तो सिर्फ दिए गए हैं, उत्तर में आप ये इतना इतना लिखिएगा, ये मैंने आपको समझा दिया था। चलिए अब आगे आते हैं हम लोग। योग्यता विस्तार, प्रश्न एक है, मेल मिलाप से रहने में लाभ है। मेल मिलाप यानी मिलकर रहना। जैसे आप लोगों ने देखा होगा हम सभी परिवार में मिलकर रहते हैं, तो कोई बीमार होता है तो एक दूसरे की मदद भी करते हैं काम में, हर चीज़ में। और यदि हम परिवार से दूर रहते हैं तो इतनी मदद नहीं हो पाती, आप बीमार भी होते हो तो आपकी देखभाल करने वाला भी कोई नहीं होता है। इससे संबंधित कोई कहानी कविता कक्षा में सुनाओ, ठीक है। तो आप इस तरह से कहानी सुना सकते हैं। एक बार मैं आपको इसमें बता देती हूँ, एकता में शक्ति है। एक दिन एक शिकारी जंगल में चिड़ियों का शिकार करने गया। उसने जंगल में जाल फैलाकर चावल के दाने बिखेर दिए। पेड़ के पीछे छिप गया। उड़ते हुए कबूतर के झुंड ने सरदार की चेतावनी की तरफ ध्यान नहीं दिया। चावल चुगने के लिए उतर पड़े। जाल में फंसे कबूतर अब बहुत पछता रहे थे। सरदार ने कहा, सब मिलकर एक साथ जोर लगाओ और जाल को उड़ा उड़कर उड़ उड़ जाओ, मतलब जाल लेकर उड़ जाओ। सभी कबूतर से कहा कि सब लोग अब तुम फंस तो गए हो, सब लोग उड़ो, जोर लगा के उड़ो ताकि जाल भी तुम्हारे साथ में उड़ जाए। सब कबूतरों ने सरदार की बात मानी, जाल सहित उड़ गए। सरदार ने चूहों की मदद से जाल कटवाया। जो कबूतरों का सरदार था उसने क्या किया, चूहे आए, चूहों को बुलाया और फिर सारे जाल को कटवा दिया। सभी कबूतर आज़ाद हो गए। इससे पता चलता है कि हम सब एकजुट होकर रहेंगे तो कठिनाइयाँ भी दूर हो सकती हैं।
देखो।
अगर एक ही कबूतर फंस जाता तो जाल से कभी निकल नहीं पाता और शिकारी उसको ले जाता।
अगला है, सोचिए और बताइए कौन कौन से काम को सब मिलकर करना चाहिए। देखिए काम है देखना, तो कौन करेगा? आँख। फिर काम है सुनना, कौन करेगा? कान। सूंघना नाक, चबाना मुंह, पकड़ना हाथ, चलना पैर। अगर ये सभी गड़बड़ हो जाएंगे तो काम हम नहीं कर पाएंगे ठीक से। तो बच्चों यह वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आपको ये चैप्टर कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।